हमारे पांस इतनी बड़ी रेलिवे है दुर्वाग के है वित्रों देश में रेलिवे की तरफ ज्ञान नहीं दिया गया यही रेल आप देखिए जापान में जो बदलाव आया क्यों आया जापान ने गुले ट्रेन का तंसे पलाया और पूरे देश को खड़ा कर आया यह बनो आप कलपना नहीं कर सकते रेलिवे हिंदुस्तान की कितनी बड़ी साकत बन सकता है आज का रेल के जो नेटवर्क है उसी को आधुलिक बनाये जाए तो हम हिंदुस्तान की विकास की यात्रा को एक न लेस हिस्टोरी इजवर डिसीजन तो इंट्रूरी उस्पीड रेल न दे मुंबाइ एमिरबाद सेक्टर इसमें सबसे बड़ी चीज इन्होंने का कि एक बुलेट ट्रेन चालू करेंगे बुलेट ट्रेन जैसे जपान में जौरत में इन बड़े-बड़े देशों में होती है बुलेट ट्रेन चालू करेंगे दोस्तों मैं थोड़ी सी गुना भाग करके देखी है कि इसमें एक आ और मेरी जो गुणा भाग दिखाती है कि इस ट्रेन में मुंबई से एहमदाबाद तक यात्रा करने के लिए एक तरफ का एक आदमी का 75,000 रुपे का किराया होगा लेकिन सवाल ये भी उठ रहा है कि बुलेट ट्रेन का किराया कितना होगा जापान की टीम ने किराया तै करने के लिए फेयर बॉक्स रेविन्यू मॉडल बनाया है जिसके मताबिक बुलेट ट्रेन का किराया सेम रूट पर एसी फर्स क्लास का डेड़ गुना होगा इस मॉडल के इसाब से मॉंबई एहमदाबाद रूट पर 534 किलोमीटर की दूरी के लिए एसी फर्स क्लास का किराया 1895 रुपए है तो बुलेट ट्रेन का किराया 2800 रुपए होगा जबकि जापान में 713 किलोमीटर दूरी का किराया 8000 रुपए है और चीन में बीजिंग से शंगाई के बीच का टिकट 5000 रुपए है